तो आप सभी को पता होगा इनरा गांधी सेंटर ओफ अटॉमिक रिसार्ट की तरफ से आईटीए चातरों के लिए 171 पदों के लिए परमनेट बहाली निकाली गई है जिसका फॉर्म अवेधन शुरू हो चुका है तो अगर वो वीडियो आप लोग नहीं देखे हैं कैसे कर देख लिजिए इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बहुत ही इंपोर्टन पॉइंट के बारे में जो आप लोग के द्वारा पूछा गया था कि इसका एक्जाम कब होगा और पेपर ऑफलाइन होगा या उनलाइन होगा सिलेक्शन प्रोसेस क्या है सालेरी कितना मिले अगर उसको जरूर्ड प्रेस किजिएगा तो देखिए यहां पर टोटल आप लोग के 171 पद है और पहला बात तो यह आपका जोब पर्मानेंट जोब है ठीक है यह खियाल में मत रखिएगा कि टेंपरोरी है पर्मानेंट जोब है और आपका सेंटरल गवर्मेंट का है औ तो यहां पर जो आपका पोस्ट का नेम है वो है आप लोग का स्टैपेंडरी ट्रेनी केटोगोरी टू तो यह हो गया ओबर व्यू और पहला कोच्छन है कि एकजाम कब होगा तो चलिए मैं देखाता हूं पिडिबियस यह जो बहाली आया था उसका पिपर कितने महिनों मे लिया गया था तो यहां पर देख पर होंगे यह पिछले साल यानि की 2018 वाला बहाली है यहां पर देख पर होंगे अडबर्टिसमें नमबर और टोटल यहां पर 114 पदों के लिए बहाली आया था स्टैपेंडरी ट्रेनी केटोगोरी टू के लिए तो यह देख पर होंगे यहां पे मेरा फोटो लगा हुआ है यहां पे सेंटर था मेरा चन्नाय में पड़ा था और यह डेट आप लोग देख पार होंगे जनवारी 2019 का है यानि कि 6 महीना में इन्होंने पेपर कंड़क्ट कराया था ओनलाइन पेपर तो आप लोग मान के चलिए चार से 6 महीना के अंदर आप लोग का पेपर हो सकता है ठीक है टेंटेटी में बता रहा हूँ जो पिड़ी B.S.E.R. का उसके अनुसार और आपको लोग का पेपर जो होगा वो आप लोग का ओनलाइन होगा तो आप लोग का पेपर ओनलाइन त्यारी किजीगा ओफलान यहां आप लोग को देखाता हूँ तो मैं आच चुका हूँ अफिसियल एडबर्टिस्मेंट पर यहां पर देख पार होंगे स्टैपेंडरी ट्रेनिक कैटोगोरी टू का यहां पर टोटल सीट आप लोग का ट्रेड वाल देख पार होंगे और यहां पर मैं आप लोग को बताता के लिए एक मार कट कर दिये जाएगा math का 20, science का 20 और current affair का 10 रहेगा जी के current affair दूनों मिला करके यहाँ पे आप लोगा one hour का duration रहेगा यहाँ पे देख पार होंगे लिखा हुआ है one hour duration तो इसमें अगर pass कर जाते हैं तो उसी दिन आप लोगा साम को evening में आप लोगा advantage होगा stage 2 यहाँ पे आप लोगा shift trade का question रहेगा जो trade आप form fill up कीजिएगा total question आप लोगा 50 उसी trade का रहेगा ठीक है यह हो गया यहाँ आप 50 question आपको समय दिया जाएगा 2 घंटे का इसमें भी सही उतर के लिए गलत उतर के लिए एक मार आपका cut कर दिया जाएगा इसके बाद क्या होता है कि आप लोगा skill test होता है 4 से 5 गुना candidate को बुलाए जाता है जितना आप लोगा number of seat बहाली निकलाए जैसे कि 10 seat है तो 50 दरके को बुलाएगा skill test के लिए तो फिर skill test 2-3 महिने के बाद होता है तो उसमें आप लोगा practical test लिया जाएगा तो यह है आप लोगा overall selection process merit list आप लोगा सिर्फ stage 2 पे बनेगा 1 और skill test पे यहाँ पे mention नहीं होता है skill test आप लोगा सिर्फ qualifying यह इसमें pass करना रहता है और merit list आप लोगा सिर्फ 2 पे बनाएगा यह होगी आप लोगा selection process next था आप लोगा salary कितना मिलेगा तो देखिए पहले बाद तो आप लोगा 2 year का यहाँ पे training होगा 2 year का training होगा तो first year आप लोगा यहाँ पे 10,000 मिलेगा second year आप लोग को सारे 12,000 रुपया payment मिलेगा और book के लिए आप लोग को 3,000 रुपया allowance दिया जाएगा ठीक है तो 2 साल आप लोग को training में रहना होगा training के बाद आप लोग को 2 साल के बाद आप लोग का एक interview conduct कराती है अगर आप अच्छा मतब कि उसमें performance करते हैं तो यहाँ पे आप लोग को level 4 का salary मिलेगा जिसमें आप लोग का basic बनेगा 25,000 तो 30 से आप लोग का 35,000 के बीच में इसमें salary बनेगा अगर आप interview में अच्छा performance नहीं करते हैं तो level 3 का बनेगा और इसमें आप लोग का 30,000 salary बन जाएगा 28,000 के बीच में तो यह होगी आप लोग का salary का बाद उसके बाद मैं बताता हूँ कि क्या काम आप लोग को करना पड़ता है इस वाले बहाली में देखिए जो आपको post का नेम है वो stepnity trainee category 2 है तो मेरे बहुत सारे दोस्त काम कर रहे है एक DAE में है यानि Department of Atomic Energy HWB में उनसे में भी बात किया हूँ और मेरा एक फिरेंड बारक में भी है मुंबई में तो देखिए एक्चलिम में आप लोग का work post का नेम तो stepnity training है लेकिन आप लोग का जो work रहता है चुकि अलग-अलग जग़ों पे इनका कुछ काम रहता है तो कहीं पे सब station बठाना हो cable डानना हो आपका underground cable डानना हो कहीं पे सब station 33 by 11 सब station बाइठाना हो तो वहीं पे आप लोग का field में duty रहता है और आप लोग का मतब कि कहीं कहीं पर होता है कि आपको डे में भी ड्यूटी लगता है फिल्ड बाला ड्यूटी नहीं लगता है तो मान के चलिए आप लोग का technician का काम मिलेगा जो एक normally technician को क्या काम रहता है आप लोग को पता है कि आप काम करना पर ना रहता है एक टूबलट खराब हो गया है मतलब कि रिसर्स सेंटर में तो टूबलट जाएकर सही कर दीजिए या कुछ और काम हो वो कर दीजिए तो टेकनीसियन का आप लोग का माँ रहेगा, दो सल के बाद ही आप लोग को मतलग की टेकनीसियन के आपको सभी का धन्यवाद लाइक करके जाएगा चैनल पर सब्सक्राइब करके जाएगा मिलूंगा नए वीडियो में नए जनकरी के साथ तब तक धन्यवाद